आज हम बात करेंगे मेल्टिंग की, कि मेल्टिंग क्या होती है। हम देखेंगे कि मेल्टिंग किससे कहते हैं। गर्मियों में हम बर्फ़ जमाते हैं जो कि इस तरह की क्यूब्स की फॉर्म में होती है। जब हम इन क्यूब्स को, आइस की क्यूब्स को बाहर निकालते हैं तो क्या होता है, ये फ़ौरन से पिघलने लगती हैं। जैसा कि ये आइस क्यूब पिघल रही है और पिघलने से पानी बन रही है। इसी तरह यहाँ पे हमारे सामने आइसक्रीम मौजूद है और ये कोन आइसक्रीम पिघल रही है, जिसकी वजह से ये यहाँ से टपकने लगी है। इसी तरह यहाँ पर भी हम देख रहे हैं टपकने लगी है। जो चीज़ सॉलिड होती है वो टपकती नहीं है, वो फ्लो नहीं करती, बहती भी नहीं है। लेकिन हमें नज़र आ रहा है कि ये आइसक्रीम जहाँ जहाँ से पिघल रही है वहाँ से ये टपकना शुरू हो गई है, क्योंकि ये लिक्विड बनती जा रही है। इसी तरह ये एक डंडी है जो सख्त सर्दी की वजह से इसके ऊपर पानी जमा हुआ है, लेकिन जहाँ जहाँ से इसका पानी पिघल रहा है, या ये बर्फ़ हम कहेंगे, ये जमा हुआ पानी जिसे बर्फ़ कहते हैं, जहाँ जहाँ से ये पिघल रहा है वहाँ से ये पानी बन के टपक रहा है, जैसे कि ये एक पानी का कतरा है जो कि गिर रहा है। इसी तरह अगर ये चॉकलेट को, इस चॉकलेट को अगर हम थोड़ी सी भी हीट देंगे, यानी थोड़ा सा भी गर्म करेंगे, तो ये इस तरह से पिघल जाएगी। तो इन सब मिसालों में हमने क्या देखा कि एक सॉलिड चीज़ थी जो क्या हुई, जिसको हम देखते हैं कि वो लिक्विड में बदल गई, और हम इसे कहते हैं पिघलना, और English में इसे कहते हैं मेल्टिंग। तो मेल्टिंग क्या होती है? मेल्टिंग होती है change from solid to liquid, यानी कि जब कोई चीज़ सॉलिड हालत से लिक्विड हालत में चली जाती है तो उसे हम कहते हैं मेल्टिंग, या हम कहते हैं पिघलना, जैसे कि ये बर्फ़ पिघल के पानी बन रही है। तो बर्फ़ क्या है? सॉलिड, और ये पानी क्या है? लिक्विड। आइए हम देखते हैं कि चीज़ें क्यों मेल्ट करती हैं। फ़र्ज़ करें हमारे पास यहाँ पे एक आइस क्यूब है, एक बर्फ़ का टुकड़ा है, और ये क्या है? ये सॉलिड है।
इसके अंदर अगर हम देखें तो कुछ इस तरह से सॉलिड के ज़र्रात आपस में मिले हुए होते हैं, जुड़ जुड़ के एक ख़ास शक्ल बनाते हैं, क्योंकि हमें पता है सॉलिड्स फिक्स्ड शेप होती है इनकी। तो बर्फ़ के इस टुकड़े में वाटर के ज़र्रात यानी कि पानी के ज़र्रात इस तरह से अपनी अपनी जगह पे तरतीब से मौजूद होते हैं और अपनी अपनी जगह पे जमे हुए होते हैं। और हमें पता है कि सॉलिड्स किस तरह की मूवमेंट शो करते हैं, बहुत थोड़ी सी मूवमेंट, हल्की सी हरकत करते हैं। इनकी जगह फिक्स्ड होती है, इनकी पोजीशन फिक्स्ड होती है इन सब ज़र्रात की। ये एक ज़र्रा है और इस तरह के बेशुमार ज़र्रात मौजूद हैं। हमें पता है सॉलिड के ज़र्रात अपनी ही जगह पे थोड़ी सी हरकत शो करते हैं, जिस तरह मोबाइल वाइब्रेट करता है इस तरह बहुत हल्की सी वाइब्रेशन शो करते हैं, और वो भी अपनी ही जगह पर, जिससे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि अपनी ही जगह पर हल्की हल्की हरकत कर रहे हैं, लेकिन ये हरकत हमें महसूस नहीं होती। अगर हम इस आइस क्यूब को, जो हमें इस तरह से नज़र आ रहा है, इसको अगर हम हीट करें तो क्या होगा? हीट करने से ये तेज़ी से हरकत करने लग जाएंगे, बिल्कुल इस तरह से, और एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे। जब ये एक दूसरे से दूर दूर होंगे, इसका मतलब है जो इनके दरमियान कुव्वत थी, जो इनको आपस में जोड़ के रख रही थी, वो इनमें कम हो गई और अब ये दूर दूर हो गए, जिसकी वजह से हमें पता चलता है कि बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई है, यानी ice cube is melting into water, यानी कि आइस क्यूब मेल्ट होके पिघल के पानी बना रही है। तो अब जो ये ज़र्रात हैं ये दूर दूर होके पानी बना लेते हैं। अब इनके हम देख रहे हैं कोई फिक्स्ड पोजीशन नहीं है, बल्कि ये सब जगह पे मूव करेंगे जैसे पानी मूव करता है। और इस तरह से हमें पता चला कि जब हम किसी चीज़ को हीट देते हैं या उसको तपिश मिलती है तो वो ये आइस क्यूब भी मेल्ट होना शुरू हो गई और ये पानी में तब्दील हो गई है। तो ये जो अब हालत है इन ज़र्रात की, ये पानी है यानी लिक्विड। तो इस तरह से हमने देखा कि एक सॉलिड किस तरह से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है या तब्दील हो जाता है। और किसी भी सॉलिड के लिक्विड में तब्दील होने को हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं मेल्टिंग। दुनिया में कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो अगर हम उनको हीट करें, यानी कुछ सॉलिड्स, जैसा कि यहाँ पर क्या मौजूद है, आयोडीन, ये खालिस आयोडीन है जो कि सॉलिड फॉर्म में मौजूद है। ये जो आपको नज़र आ रहा है ये क्या है? ये सॉलिड आयोडीन है।
लेकिन जब हम इस सॉलिड आयोडीन को हीट करेंगे तो ये लिक्विड में तब्दील होने के बजाय डायरेक्ट इसके बुखारात बनना शुरू हो जाएंगे, यानी कि इसके ये गैस की फॉर्म में बनना शुरू हो जाएगी। जब सॉलिड फॉर्म में होता है आयोडीन तो ये सिल्वर से कलर का है, जैसा कि हमें नज़र आ रहा है यहाँ पे। लेकिन जैसे ही हम इसको हीट करेंगे तो फ़ौरन से इसके क्या बनना शुरू हो जाएंगे, वेपर्स, यानी कि बुखारात। और हम कहते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे इसके ये सॉलिड किस में कन्वर्ट हो गया, ये सॉलिड आयोडीन किस में कन्वर्ट हो गया या किस में तब्दील हो गया, गैशियस आयोडीन में, यानी कि गैस फॉर्म में ये आयोडीन तब्दील हो गया है। लेकिन ये लिक्विड हालत में नहीं गया, बल्कि सॉलिड से डायरेक्ट गैस हालत में गया है। और जब कोई चीज़ डायरेक्ट सॉलिड से गैस की हालत में चली जाए, जब हम उसको हीट करते हैं तो इस अमल को या इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इस अमल को कहते हैं सब्लिमेशन। तो सब्लिमेशन क्या होती है? जब कोई चीज़ सॉलिड हालत में हो और हम उसको हीट करें तो वो डायरेक्ट गैस फॉर्म में चली जाए, यानी गैस की हालत में तब्दील हो जाए, तो उस अमल को कहते हैं सब्लिमेशन। तो आज हमने देखा कि अगर किसी सॉलिड को तपिश मिले या हीट मिले तो वो लिक्विड में तब्दील हो जाती है, और कुछ सॉलिड ऐसे भी होते हैं जो डायरेक्ट गैस में तब्दील हो जाते हैं, जिनकी सब्लिमेशन होती है।